Let's start, let's start. चलो आओ। So we are starting in 3 2 1 and go. सबसे पहले ind as 33 earnings per share की बात करता हूं। ईपीएस के अंदर दो तरह के ईपीएस होते हैं, एक होता है बेसिक ईपीएस, एक होता है डायलूटेड ईपीएस, डायलूटेड ईपीएस, बराबर क्या। तो इस बात ध्यान रखना, ईपीएस के अंदर वर्ड बाय वर्ड कंसेप्ट पढ़ने का जरूरत नहीं है, ज्यादा फोकस क्वेश्चंस पे करना, लेकिन जो भी रेलिवेंट कंसेप्ट आपको बताता हुआ चलता हूं फटाफट से। सबसे पहले when you talk about basic EPS, basic का फॉर्मूला क्या होता है, ये डे की तरह PAT divide by number of shares मत बोलना, it is profit available for equity holders divide by weighted average number of equity shares, ऐसा बोलना। अब पहले बात करते हैं न्यूमरेटर की। न्यूमरेटर में क्या क्या आता है, तो if we start with EBIT, तो EBIT minus interest, interest EIR वाला माइनस करना। We learn in financial instrument था कि ईआर वाला इंटरेस्ट क्या होता है, तो वो वाला माइनस करना। फिर मिलेगा ईबीटी, ईबीटी में से आप टैक्स माइनस करना, मिलेगा पैट, पैट में से will deduct preference dividend, है ना। अब प्रेफरेंस डिविडेंड के अंदर दो तरह का होता है प्रेफरेंस डिविडेंड, एक होता है क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस डिविडेंड, एक होता है नॉन क्यूमुलेटिव। तो क्यूमुलेटिव का मतलब होता है अगर पिछले साल का डिविडेंड आपने पे नहीं किया तो नेक्स्ट ईयर पिछले साल और करंट ईयर दोनों का पे करोगे, इसलिए क्यूमुलेटिव वाले केस में आप अक्रूवल बेसिस पे डिविडेंड माइनस करोगे, और नॉन क्यूमुलेटिव वाले केस में आप कैश बेसिस पर, मतलब अगर करंट ईयर में पे किया तो ही माइनस करना, वरना माइनस मत करना। बट इतना रेलिवेंट नहीं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, इसके ऊपर कोई एडजस्टमेंट है नहीं क्वेश्चन के अंदर। आगे फिर आता है settlement payment. Now what is the meaning of settlement payment? It means ऐसे पेमेंट जो आपने डे वन पे प्रॉमिस नहीं किए थे, ऐसा प्रीमियम डिस्काउंट जो डे वन पे प्रॉमिस नहीं किया था, बाद में अचानक आपने पे करने का सोच लिया, उसको बोलते सेटलमेंट पेमेंट। तो वो क्योंकि आपने डे वन पे प्रॉमिस नहीं किया था तो वो ईआर के अंदर तो नहीं आया, बट आपको वो यहां से माइनस करना पड़ेगा। अरे यस और नो फटाफट बता दे चलो, यस। उसके अलावा अगर ऐ-, ऐसी कोई भी इनकम एक्सपेंस है जो आपके प्रॉफिट लॉस का पार्ट बननी चाहिए बट आपने रिकॉर्ड नहीं करा है, तो भी माइनस कर देना, तो आपको मिलेगा profitable of equity share holders divide by weighted average number of shares. Weighted average का मतलब होता है अगर आपने साल के बीच में कोई शेयर इशू किए तो उसको आपको वेट देना पड़ेगा, सिंपल कहानी खत्म, ठीक है। उसके बाद, अ, अपन आएंगे, ये अपना नॉर्मल फॉर्मूला था बेसिस का। उसके बाद आएंगे बोनस इशू के ऊपर। अब बोनस में क्या होता है सुनना। बोनस के अंदर कंपनी बोलता है <coughs> बोनस के अंदर कंपनी बोलता है कि हम, अ, जितने भी होल्डर्स है उनको फ्री में शेयर्स देंगे, बराबर। तो इसलिए बोनस में एक अजम्पशन रहता है। बोनस का अजम्पशन क्या होता है कि जो बोनस फैक्टर है, है ना, जो बोनस फैक्टर है that was outstanding from earliest reporting period, the bonus factor will be outstanding from earliest reporting period, है ना। अब इसका मतलब क्या है, तो मैंने नोटबुक में आपके लिए बढ़िया से एग्जांपल लिखा था, चलो आपको वो एग्जांपल दिखाता हूं फटाफट से, ठीक है। ये देखो बोनस शेयर्स, फॉर एग्जांपल एक बढ़िया वाला एग्जांपल लेता हूं, जैसे ये वाला है, पा-, फाइव लैक्स के ओपनिंग शेयर्स थे, ठीक है, न्यू इशू किया टू पॉइंट फाइव लैक्स का, बोनस कितने रेशियो में दिया, वन इस टू टू के रेशियो में अपन ने बोनस प्रॉमिस किया है। तो नॉर्मली हम क्या बोलते हैं, बोनस कितना देने वाले हैं, टोटल सेवन पॉइंट फाइव लाख शेयर्स थे, उसमें आप बोनस दोगे three point seven five lakh shares, है ना। ओपनिंग शेयर्स पे आप इतना बोनस दोगे, न्यू इशू पे आप इतना बोनस दोगे। अब स्टैंडर्ड क्या बोलता है, बोनस के केस में अजम्पशन ये होता है कि bonus shares were outstanding from the earliest reporting period. ऐसा मत बोलना आप पूरे three lakh seventy five day one से थे, ये नहीं कह सकते। क्यों? थ्री लाख सेवेंटी फाइव किस पे दिए? ओपनिंग पे दिए और न्यू इशू पे दिए। देखो ओपनिंग के जो बोनस है वो डे वन से हो सकते हैं, लेकिन न्यू इशू पे जो बोनस है वो डे वन से नहीं हो सकते ना, वो मैक्स टू मैक्स इस दिन से हो सकते। तो स्टैंडर्ड बोलता है आप ऐसे केस में निकालने का बोनस फैक्टर। अब बोनस फैक्टर कैसे निकलता है देख लो। बोनस फैक्टर सिंपलिस्टिक तरीके से अगर आप निकालना चाहो तो आप निकालोगे one plus the bonus ratio, उसको बोलते हैं बोनस फैक्टर, बराबर। तो जैसे one plus one by two, मेरा bonus ratio one plus one by two था ना, तो इधर टू यहां ले जाने का बोलेगा थ्री बाई टू, ऐसा थ्री बाई टू। अगर one plus one by three होता तो आप बोलते ये थ्री ले जाओ इधर तो होएगा फोर बाई थ्री, मतलब थ्री ऐड कर देना उधर, ऐसा। तो वैसा आप बोनस फैक्टर निकालोगे। तो मेरे को आया बोनस फैक्टर थ्री बाई टू, इसको ऐसे फ्रैक्शन में रखना, ठीक है, इसको डेसिमल मत लेकर आना, keep it as a fraction only. अब मानना कि bonus factor was outstanding from the earliest reporting period, जब से वो शेयर आया तब से बोनस फैक्टर भी था। इसका मतलब डे वन पे जो शेयर थे इसको आप ट्वेल्व बाई ट्वेल्व करोगे, उसके पहले आप थ्री बाई टू भी कर लेना बोनस फैक्टर की वजह से। जब से शेयर तब से उस पर बोनस फैक्टर। ये टू पॉइंट फाइव लाख शेयर्स आपने जुलाई में इशू किया था ना, तो जुलाई से ये शेयर्स थे, इस पे बोनस भी उसी दिन से था। बायबैक के समय कोई बोनस था ही नहीं, तो बायबैक तो नॉर्मल आपने कर दिया। तो जब से वो शेयर आया तब से वो बोनस, अ, बोनस फैक्टर भी रहेगा, बस बोनस का ही अजम्पशन होता है। I hope this is clear to everyone. अरे यस और नो, परफेक्ट। चलो आगे बढ़ जाते हैं। फिर आता है राइट इशू। फिर कौन सा आता है? Right issue. Right issue का मतलब क्या होता है? राइट इशू का मतलब होता है कि जब भी, भी आप अपने एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स को शेयर्स सस्ते में देने का प्रॉमिस करते हो उसको बोलते हैं राइट इशू। सपोज आपका मार्केट में प्राइस चल रहा है ट्वेंटी रुपीज, आपने बोला एग्जिस्टिंग वालों को कि मैं तेरे को ट्वेंटी नहीं फिफ्टीन में दूंगा, ले ऐसा। तो आपने एग्जिस्टिंग वालों को सस्ते में देने का प्रॉमिस किया ना, उसको बोलते हैं राइट शेयर्स। तो राइट शेयर्स में आइडियली एक नहीं दो एलिमेंट होते हैं। एक तो वो एलिमेंट जिसके लिए आप पैसा रिसीव कर रहे हो, सेकंड क्योंकि आप एग्जिस्टिंग वालों को सस्ते में दे रहे हो तो there is some bonus element also. तो इसके अंदर टोटल तीन स्टेप फॉलो करना है आपको। कितने स्टेप? तीन step. Exam point of view से तीन स्टेप याद रखो, आपका क्वेश्चन बहुत बेहतरीन तरीके से सॉल्व होएगा। पहला, compute the ex right price. <coughs> अब ये गिवन नहीं होता है क्वेश्चन में, निकालना पड़ता है। कैसे निकालोगे? जितने भी शेयर्स थे राइट के पहले multiply by the cum right price plus right shares into right price divide by total number of shares. जितने भी ये शेयर्स थे प्लस राइट शेयर्स थे डिवाइड उससे करो, जो भी आपको अमाउंट आएगा वो रहेगा आपका एक्स राइट प्राइस। जैसे इस मैंने क्वेश्चन लिया इलस्ट्रेशन नंबर सिक्स, उसमें ये सारी फिगर्स थी। राइट के पहले एटीन लाख शेयर्स थे, कम राइट प्राइस सिक्सटी दिया हुआ था, राइट में आपने फोर पॉइंट फाइव लाख शेयर्स दिए और right price was thirty, divide by eighteen plus four point five will be twenty two point five, बराबर। तो ये जो करोगे आपको मिलेगा एक्स राइट प्राइस। ये आपकी एक्स राइट प्राइस हो गई, ये आपकी कम राइट प्राइस हो गई, बराबर। स्टेप नंबर वन होता है निकालो ex right price. Step number two होता है निकालो बोनस फैक्टर। अब बोनस फैक्टर कैसे निकालते हैं? It is nothing but cum right price divide by ex right price. बड़ा अमाउंट डिवाइड बाय छोटा अमाउंट, बड़ा नंबर सिक्सटी होता है, छोटा नंबर फिफ्टी फोर होता है, तो आपको मिलेगा बोनस फैक्टर। इसको ऐसे फ्रैक्शन में रखो, बराबर क्या।
सिक्सटी बाय फिफ्टी फोर। अब आपको स्प्लिट मारना है। मैंने क्या बताया, राइट में दो हिस्से होते हैं, एक वो एलिमेंट जिसके लिए आपको पैसा मिला है और एक फ्री वाला एलिमेंट, बोनस एलिमेंट। तो आप कैसे निकालोगे बोनस एलिमेंट, कैसे निकालोगे? सिंपल है, देखो मैं आपको ना इसी क्वेश्चन का रेफरेंस लेके बता रहा हूं, ठीक है। तो आपने राइट में कितने शेयर्स दिए, 4.5 शेयर्स दिए, ठीक है, 4.5 लाख शेयर्स दिए। तो अभी आप क्या करो, 18 लाख जो ओपनिंग शेयर्स थे, ओपनिंग शेयर्स थे ना 18 लाख, 18 लाख पे आप बोनस फैक्टर लगाओ 60 बाय 54 का, तो आपको आएगा 20 लाख। इसमें से जो ओपनिंग था माइनस कर दो, 18 लाख माइनस कर दो, तो जो 2 लाख मिला ना, ये आपके बोनस शेयर्स है। क्या है आपका ये बोनस शेयर? सर बोनस कैसे है ये? क्योंकि आपने इसको बोनस फैक्टर से मल्टीप्लाई किया ना, तो ये बोनस शेयर्स मिल गया। तो out of 4.5 lakh 2 lakh are bonus shares, इसको आप मानोगे outstanding from the earliest reporting period. और जो बैलेंस शेयर्स है 2.5 लाख, इसको आप मानोगे इशूड फॉर कंसिडरेशन। तो इस पे जिस दिन राइट इशू किया उतने महीने का वेट्स लगाओगे, ऐसा करना है, बराबर। तो जैसे फॉर एग्जांपल अगर मुझे निकालना हुआ बेसिक ईपीएस, तो देखो कैसे निकालोगे। जो भी प्रॉफिट है वो ऊपर लिखोगे, डिवाइड बाय जब से शेयर्स तब से उसका bonus factor 12 by 12 plus 2.5 lakhs जो हमने बोला ना कैश के लिए इशू किया था, इस पे आप वेट्स लगाओगे। तो ये जब भी, भी आपने दिया सपोज जुलाई में दिया रहेगा तो 9 बाय 12 का वेट लगाओगे, ऐसा ध्यान रखना। ये तो मैं आपको सिर्फ कंसेप्ट समझा रहा हूं, जब क्वेश्चन कराऊंगा तो वो क्लैरिटी आपको आ जाएगी, चिंता मत करना। इसका मतलब वापस से राइट में कितने स्टेप्स, 3 स्टेप। पहला कंप्यूट करो एक्स राइट प्राइस। कैसे कंप्यूट करेंगे, मैं बोलूं क्वेश्चन में जितनी इंफॉर्मेशन सब यूज कर लो। बिफोर राइट के पहले कितने शेयर्स थे, into cum right price plus right shares into right price divide by total number of shares, बराबर इससे मिला ex right price. Step number 2 compute bonus factor, cum right divide by ex right, ऐसे ही रखो उसको। फिर ओपनिंग शेयर्स पे ये फैक्टर लगाओ, आपको मिलेगा बोनस शेयर्स। तो ओपनिंग शेयर्स पे मैंने ये फैक्टर लगाया, 20 मिला, ओपनिंग माइनस करो, मिलेगा बोनस शेयर्स। टोटल में से बोनस इतना तो कैश के लिए जितना उतना जो बैलेंस बचा वो, ये जो 2 लैक्स है outstanding from the earliest reporting period 2.5 lakhs के ऊपर आप लगाओगे, जितने महीने में इशू किया उतने महीने का वेट्स। कहानी हो गई खत्म। ये आपके लिए था कौन सा वाला क्वेश्चन, ये आपके लिए था राइट शेयर्स वाला क्वेश्चन, ध्यान रखना। उसके बाद राइट वाला, राइट वाला केस अपना हो गया। उसके बाद आप आओगे अगला केस पे, दैट इज डायलूटेड ईपीएस। कौन सा? डायलूटेड ईपीएस। अब डायलूटेड के अंदर क्या होता है सुनो, ये बेसिक का हो गया, बेसिक में नॉर्मल है, बेसिक ईपीएस, बोनस और राइट शेयर, ये 3 केस आते हैं। फिर आता है डायलूटेड ईपीएस। डायलूटेड में क्या होता है, डायलूटेड का मतलब होता है पोटेंशियल इक्विटी शेयर्स का इफेक्ट कंसिडर करना। इसका मतलब अपना नॉर्मल बेसिक ईपीएस क्या होता है, earnings available for equity holders divide by weighted number of equity shares. अब डायलूटेड में क्या करते हैं अपन, कुछ होते पोटेंशियल इक्विटी शेयर्स। पोटेंशियल का मतलब होता है वो आज इक्विटी नहीं है लेकिन फ्यूचर में इक्विटी बनने की क्षमता रखते हैं। Convertible debentures, convertible bonds, convertible preference shares, ESOPs, share warrants, ये सब आज इक्विटी नहीं है लेकिन फ्यूचर में दे कैन बिकम इक्विटी। तो फ्यूचर में क्योंकि ये इक्विटी बन सकते हैं, तो अगर ये आज ही से इक्विटी होते तो इंपैक्ट क्या होता? तो अगर सपोज कन्वर्टेबल डिबेंचर है, अगर ये आज ही इक्विटी होता तो इसको अपने को इंटरेस्ट नहीं देना पड़ता, तो अपना प्रॉफिट बढ़ जाता। अच्छा, अगर ये आज ही इक्विटी होता तो शेयर्स भी बढ़ जाते।
बराबर। तो ये अगर आज से इक्विटी होता तो न्यूमरेटर पर जो इंपैक्ट है वो कंसिडर करो, डिनोमिनेटर पर जो इंपैक्ट है वो कंसिडर करो, और फिर आप निकालोगे डाइल्यूटेड ईपीएस। ऐसा होता है। तो मैंने एग्जांपल लिया हुआ इधर एक कि सपोज एट, 8% कन्वर्टेबल बॉन्ड्स है, है ना, 5000 डिबेंचर्स है, 5000 डिबेंचर्स है, 30% टैक्स रेट है। <coughs> तो कैसे डाइल्यूटेड कैसे निकालोगे आप? पहले आपको बेसिक पूछा, बेसिक आया आपका 10 रुपया। अब डाइल्यूटेड कैसे निकालोगे? 10 लैक्स प्लस अगर ये डिबेंचर आज ही इक्विटी होता तो इंटरेस्ट नहीं देना पड़ता, तो आपका इंटरेस्ट कितना बचता? 5000 डिबेंचर है, 100 रुपए का डिबेंचर है, इंटू 8%, 40,000 आता। लेकिन इंटरेस्ट अगर नहीं भरना पड़ता तो उस पर टैक्स का बेनिफिट भी नहीं मिलता, तो आप नेट ऑफ टैक्स लोगे 70%, दैट इज 28,000। तो आप न्यूमरेटर में 28 ऐड करोगे, डिवाइड बाय, अगर ये आज ही इक्विटी होता तो 5,000 debentures would have been 50,000 equity shares, है ना। तो वो न्यूमरेटर में आप ऐड, डिनोमिनेटर में आप ऐड कर दोगे, तो ये आप न्यूमरेटर में ऐड करोगे, डिनोमिनेटर में ऐड करोगे, आपका आएगा 6.85। अगर ये बेसिक से कम है तभी इसको डाइल्यूटेड बोलेंगे, तो इसको रिपोर्ट करने का। अगर ये बेसिक से ज्यादा होता, if it were more than basic, तो it would have become anti dilutive, इसको आप फिर उस केस में रिपोर्ट नहीं करते। तो मेरा बेसिक 10 था, ये उससे कम है ना, तो ये डाइल्यूटेड है, तो इसको अपन रिपोर्ट करेंगे, सिंपल। क्लियर है वाला पार्ट, खत्म कहानी। अच्छा एक और चीज, सपोज कोई डाल-, कोई पोटेंशियल इक्विटी शेयर आपने करंट ईयर के साल के बीच में इशू किया है, तो उस केस में जब सेविंग्स इन इंटरेस्ट निकालोगे, तो सपोज आपने जुलाई में इशू किया, तो सेविंग्स इन इंटरेस्ट सिर्फ 9 महीने का लेना। उसके अलावा जब नीचे नंबर ऑफ शेयर्स लोगे तो भी वेटेड करके लेना, 9 महीने का लेना सिर्फ, ध्यान रखना ये, ठीक है। चलो, तो ये डाइल्यूटेड ईपीएस की मैंने बात कर ली। अब डाइल्यूटेड ईपीएस में एक और क्वेश्चन ऐसा है जिधर there can be multiple potential equity shares, मतलब एक ही, एक ही कंपनी के अंदर मल्टीपल अलग-अलग नेचर के पोटेंशियल इक्विटी शेयर्स है, जैसे वारंट्स भी है, जैसे प्रेफरेंस शेयर्स भी है, जैसे डिबेंचर्स भी है, ऐसे तीन अलग टाइप के पोटेंशियल इक्विटी शेयर है। तो ऐसे केस में आप डायरेक्टली डाइल्यूटेड ईपीएस निकाल नहीं सकते, उस केस में कुछ स्टेप्स फॉलो करने पड़ते हैं आपको। अब वो स्टेप्स कैसे रहेंगे ध्यान से सुनना। <coughs> तो बोलता है एक लिमिट, देखो एक क्वेश्चन कर लो, आपको बहुत अच्छा समझ जाएगा। पैट दिया हुआ है, टैक्स रेट दिया हुआ है, डीडीटी वैसे तो अबॉलिश हो चुका है रियल लाइफ में, बट दिया हुआ है। Equity shares 50,000, new issue 30,000 है। AK limited has issued 40,000 share warrants which shall be allotted shares in 2013। 40,000 share warrants है। अब वारंट्स के केस में एक और बात ध्यान रखो, वारंट्स के केस में आप सिर्फ फ्री वाला कंपोनेंट ही कंसिडर करते हो। फॉर एग्जाम्पल आपका मार्केट प्राइस इज 20, ये वारंट्स में आपको शेयर्स फ्री में नहीं देने, 15 रुपए में दोगे, तो फ्री कंपोनेंट कितना हो गया, 40,000 इंटू 5 रुपया divide by 20, the free component is 5 rupees. तो इसका आप इक्विवेलेंट निकालोगे कितना आएगा, 10,000 वारंट्स, 10,000 शेयर्स। तो आप डिनोमिनेटर में सिर्फ इतना ही कंसिडर करोगे, न्यूमरेटर में इसका कुछ भी नहीं आता है, ध्यान रखना। सिमिलरली प्रेफरेंस शेयर्स के लिए बोलते हैं 9% कन्वर्टेबल प्रेफरेंस शेयर्स है, इतने में कन्वर्ट होंगे और डिबेंचर आपको दिया हुआ है। Calculate basic and diluted EPS. तो बेसिक सिंपल है, आपने को पैट दिया हुआ था, उसमें से प्रेफरेंस डिविडेंड और डीडीटी माइनस किया तो आपको बेसिक आ गया। अब डाइल्यूटेड आप डायरेक्टली मत निकालना, आपको क्या करना पड़ेगा, आपको तीन स्टेप फॉलो करने पड़ेंगे। जब जब क्वेश्चन में मल्टीपल पोटेंशियल इक्विटी शेयर है, आपको तीन स्टेप फॉलो करने पड़ेंगे। सबसे पहला, you will find the incremental EPS. कैसे निकालोगे? हर एक पोटेंशियल इक्विटी शेयर को आप इंडिविजुअल इवैल्यूएट करना। कैसे? वारंट्स के इक्विटी बनने से न्यूमरेटर पे क्या इंपैक्ट है और डिनोमिनेटर पे क्या इंपैक्ट है। कन्वर्टेबल प्रेफरेंस शेयर्स के इक्विटी बनने से न्यूमरेटर में कितना सेविंग है, डिनोमिनेटर पे क्या इंपैक्ट है। डिबेंचर्स के डिबेंचर्स के इक्विटी बनने में न्यूमरेटर में कितना सेविंग है, डिबेंचर्स में कितना इंपैक्ट है। ऐसा आप इंडिविजुअली इवैल्यूएट करोगे, ठीक है। तो आपने इंडिविजुअली इवैल्यूएट कर लिया, फिर ये स्टेप नंबर वन हो गया, उसको बोलते हैं इंक्रीमेंटल ईपीएस। सेकंड, रैंकिंग करोगे। रैंकिंग कैसे करोगे? Most dilutive to least dilutive, छोटे से बड़ा, ध्यान रखना, ठीक है। तो छोटा है तो उसका रैंकिंग नंबर वन आएगा, ठीक है। फिर कंक्लूजन, अब ये कैसे करेंगे? एक एक एलिमेंट को इंडिविजुअली इवैल्यूएट करना। पहले बेसिक का न्यूमरेटर डिनोमिनेटर लिखो, बेसिक इतना आ गया। फिर इसमें जो रैंकिंग नंबर वन था उसको ऐड करो, तो वारंट्स पहला था तो वारंट्स को ऐड किया, <coughs> टोटल मारो, ईपीएस मिलेगा। अब बताओ ये डायलूटिव है कि एंटी है, तो पिछले वाले से कंपेयर करना, तो मैं बोला पिछले वाले से कम ही है तो डायलूटिव है। फिर अगला रैंकिंग में क्या था? प्रेफरेंस, तो उसको ऐड कर, ठीक है, तो उसको ऐड किया, ठीक है, टोटल निकालो, फिर निकालो ईपीएस। अब इसको बेसिक से नहीं, इसको इसके पिछले वाले से कंपेयर करो, कम है ना, डायलूटिव है। फिर रैंकिंग में अगला कौन सा था? कन्वर्टेबल डिबेंचर, इसको ऐड करो, बराबर। अब इसको कंपेयर कर पिछले वाले से, अब ये पिछले वाले कंपेरिजन में ज्यादा आ गया, ज्यादा, तो ये एंटी है, मतलब आपका डिबेंचर इज एंटी डायलूटिव। तो आप जब डायलूटेड ईपीएस निकालोगे तो आप सिर्फ वारंट्स और प्रेफरेंस कंसिडर करोगे, इसको कंसिडर नहीं करोगे, बिकॉज ये वाला पोटेंशियल इक्विटी एंटी डायलूटिव है। तुम समझ रहे हो? तो मैंने बेसिक लिया, उसमें वारंट्स और प्रेफरेंस शेयर का इफेक्ट कंसिडर किया, तो आपका डायलूटेड ईपीएस आया टेन पॉइंट एट वन का। तुम समझ रहे हो? तो इसलिए अपने को इंडिविजुअल इवैल्यूएट करना है, अलग अलग इवैल्यूएट करना है, बराबर। क्या साथ में नहीं कर सकते, कंबाइन करके नहीं कर सकते कभी से भी। तो तीन स्टेप फॉलो करना है। सबसे पहले वापस से पहला स्टेप क्या था? कैलकुलेट इंक्रीमेंटल ईपीएस, दूसरा रैंकिंग दो, मोस्ट डायलूटिव से लीस्ट डायलूटिव, और तीसरा कंक्लूजन, एक एक करके ऐड करके कंसिडर करो और पिछले वाले से कंपेयर करो, ठीक है, ध्यान रखना। अच्छा, काफी लोग बोले सर इसका भी बोर्ड नोट शेयर कर देना, तो मैं लिख लेता हूं, चलो इसका भी बोर्ड नोट चाहिए आपको तो मैं अपने टेलीग्राम पे डाल दूंगा इसका भी बोर्ड नोट्स, ठीक है। खुश? ind as 33 मैं लिख के रख रहा हूं, मैं सब शेयर कर दूंगा, चिंता मत करो, ठीक है। जो मैं कर सकता हूं वो मैं कर दूंगा। जैसे आप बोलोगे किताब कर दो सर पूरी, तो किताब कॉपीराइट है वो नहीं कर सकता, जितना मैं कर सकता हूं उतना मैं करूंगा, चिंता मत करो, ठीक है। चलो आगे, ये हो गया डायलूटेड ईपीएस। तुमको समझता है क्या? तो ये तुमको अगर बेसिक बेसिक चीज समझ गई ना, एक बोनस का क्वेश्चन, एक नॉर्मल बेसिक ईपीएस वाला क्वेश्चन, एक राइट साइड का क्वेश्चन और एक डायलूटेड वाला क्वेश्चन, ये समझ गया तो काम बन जाएगा। ये बेसिक कंसेप्ट ध्यान रखो, बाकी सारे कंसेप्ट अपन क्वेश्चन में कवर कर लेंगे। तो कंसेप्चुअली इतना आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो कंसेप्ट कंसेप्ट में इतना करके जाओ, कहानी खत्म हो जाती है इसकी। अब अपन क्वेश्चंस पे आते हैं। अब क्वेश्चंस अपन सारे बहुत सारे करेंगे इसके अंदर, ठीक है, ध्यान रखना। तो सबसे पहले जो काम का क्वेश्चन है वो आपके लिए आएगा, आम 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 आम, देखना तो मुझे जरा, हम्म, नहीं नहीं नहीं, यहाँ नहीं, यहाँ नहीं, यहाँ नहीं, अम, एक क्वेश्चन नंबर एट है, इसको मैं सिंगल स्टार दूंगा, इसे रेफर कर लेना एक बार, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सॉरी सेवन है, सेवन, सेवन, ये बोनस वाला एक क्वेश्चन है कुछ तो, मतलब बोनस का क्वेश्चन नहीं है एक्चुअली, बोनस देने वाला है मैनेजमेंट को, वैसा उस वाला क्वेश्चन है, तो एक स्टार मार्क कर देना इसको, ठीक है। सीधा आओगे क्वेश्चन नंबर नाइन पे, इलस्ट्रेशन नंबर नाइन पे, शानदार क्वेश्चन है, मजा आ जाएगा तुमको क्वेश्चन करने में, ठीक है। क्या बोलता है ध्यान से सुनना। एट थर्टी फर्स्ट, एट थर्टी जून, यहाँ ईयर एंड ही थर्टी जून है, ठीक है, वो भी एक नया पार्ट है इसमें। वन लाख फिफ्टी ऑर्डिनरी शेयर्स थे वन रुपीज के ईच, ठीक है, और बोलते हैं कन्वर्टेबल लोन स्टॉक था, कन्वर्टेबल लोन स्टॉक था ट्वेल्व लाख फिफ्टी का, ठीक है। Each rupees hundred may be converted at any time during this years. अब कन्वर्जन का रेशियो दिया हुआ है, यहाँ कन्वर्ट करोगे तो वन थर्टी फाइव के रेशियो में कन्वर्ट करोगे, इसको कन्वर्ट करोगे तो वन थर्टी के रेशियो में करोगे, इसको करोगे तो ऐसा करोगे, इसको करोगे तो ऐसा करोगे, ठीक है। अब ऐसे केस में हम कौन सा वाला कन्वर्जन रेशियो लेंगे, जो भी हाईएस्ट नंबर ऑफ शेयर्स में रिजल्ट करता है ना वो लेने का, क्योंकि अपने को चाहिए मोस्ट डाइल्यूटिव, ठीक है। तो इसमें ये वाला कंसिडर करना है आपको, ध्यान रखना, ठीक है। तो यू विल कंसिडर दिस वाला कन्वर्जन रेशियो, वन थर्टी फाइव वाला कन्वर्जन रेशियो। तो फिर आप कैसे लोगे, बोलता है हर सौ रुपए का, हर सौ रुपया इतने में कन्वर्ट होएगा, तो twelve lakh fifty into one thirty five divide by hundred, उतना आप कंसिडर करना, ठीक है। वन थर्टी फाइव कन्वर्जन रेशियो आप कंसिडर करोगे। आगे फिर बोलता है लोन स्टॉक्स, अच्छा ये इशू कब किया था आपने, ये आपने फर्स्ट अक्टूबर में इशू किया था, ईयर एंडिंग जून है, अक्टूबर में इशू किया। तो जब आप करंट ईयर में सेविंग्स वगैरह निकालोगे, सेविंग्स इन इंटरेस्ट, तो आप पूरे बारह महीने के मत निकालना, जून जुलाई अगस्त सितंबर, मेरे ख्याल से नहीं, सॉरी जुलाई अगस्त सितंबर, तीन महीने का मत निकालना, मतलब savings in interest first year में नाइन बाई ट्वेल्व का रहेगा, और जो नीचे weighted average number of shares आएंगे उसमें भी इंटू नाइन बाई ट्वेल्व करना मत भूलना फर्स्ट ईयर में, ध्यान रखना इस बात को, ठीक है। उसके बाद और क्या बोला हुआ है, <coughs> फिर यह भी बोला हुआ है कि there is some losses also, कोई डेरिवेटिव लॉसेज है हर साल में, दो साल का आपको दिया हुआ है मेरे हिसाब से, अपने को टू इयर्स का पूछा है, तो फर्स्ट ईयर में नाइन बाई ट्वेल्व का आएगा, सेकंड ईयर में नाइन बाई ट्वेल्व वगैरह नहीं आएगा, सेकंड ईयर में ट्वेल्व बाई ट्वेल्व भी आएगा। अब दो साल में कुछ लॉस हुआ है, और एक खास बात यह है कि इस लॉस पे कोई भी टैक्स कॉन्सिक्वेंसेस नहीं है। इसका मतलब ये जो लॉस है आप प्रॉफिट आफ्टर टैक्स में से माइनस करना है ना, समझ रहे हो तुम, क्योंकि इस पे आपको कोई टैक्स बेनिफिट नहीं है, तो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स में से ये लॉस माइनस करना, ध्यान रखना। आगे फिर बोलता है, अ, profit before interest and fair value movements आपको दिया हुआ है, ठीक है, तो आप निकाल लेंगे, रेट थर्टी थ्री परसेंट दिया हुआ है। तो अभी कैसे करना है ध्यान से सुनना, चलो मैं आपको दिखाता हूँ। हम्म, हम्म, हम्म। यहाँ मेरे पास सोल्यूशन है, सोल्यूशन दिखाऊंगा, बेटर समझेगा आपको, मेरे ख्याल से यही वाला है। हाँ ये देखो इलस्ट्रेशन नंबर नाइन, दो साल का पूछा है, ठीक है। तो अभी ना इसका एक फॉर्मेट होता है, कैसे करने का, न्यूमरेटर में बहुत सारे एडजस्टमेंट है ना, तो बेसिक लिखो, न्यूमरेटर फिर डिनोमिनेटर, फिर डायल्यूटेड लिखो, तो इसमें न्यूमरेटर फिर डिनोमिनेटर, फिर ए डिवाइड बाय बी करोगे तो आंसर आएगा। जैसे फॉर एग्जांपल बेसिक है न्यूमरेटर में क्या क्या आएगा, आपको दिया हुआ profit before interest tax and fair value movements. पहले आप इंटरेस्ट माइनस करो, ठीक है, क्योंकि फर्स्ट ईयर में वो इशू अपन अक्टूबर में किया था तो फर्स्ट ईयर में सिर्फ 9 महीने का इंटरेस्ट माइनस करोगे, सेकंड ईयर में पूरा 12 महीने का आएगा, ध्यान रखना। फिर पहले टैक्स माइनस करोगे 33%, उसके बाद पैट में से आप फेयर वैल्यू लॉस माइनस करोगे, ठीक है, आपको मिलेगा क्या, अ, ये आपको न्यूमरेटर मिलेगा, प्रॉफ ये numerator earnings available for equity share holders. फिर आपको जो डिनोमिनेटर वो दिया हुआ है 15 लाख 15 लाख, बेसिक ईपीएस आपको मिल गया। डायलूटेड कैसे निकालोगे? डायलूटेड के अंदर start with the earnings available for equity holders, है ना, ये किया। Add the effect of potential equity share, अगर वो कन्वर्टेबल ऑन इक्विटी होता तो इंटरेस्ट बचता आपका। अब इंटरेस्ट कितना बचता, यहां पहले वाले साल में सिर्फ 9 महीने का बचता, तो 9 महीने का इंटरेस्ट वो 75,000, बट नेट ऑफ टैक्स बचता तो 75 इंटू 67%। सेकंड वाले ईयर में भी, सेकंड वाले ईयर में पूरा 12 महीने का बचता, बराबर, लेकिन नेट ऑफ टैक्स तो 1 लाख इंटू 67%, तो ये आ जाता। उसके बाद fair value loss net of tax मत लेना, बिकॉज इस लॉस पे आपको कोई टैक्स बेनिफिट मिला ही नहीं था, तो वो एड बैक कर देना, बिकॉज अगर ये पोटेंशियल इक्विटी शेयर इक्विटी होता तो ये लॉस भी नहीं होता आपको, ठीक है। तो ये आपका आ गया न्यूमरेटर फॉर, uh, डायलूटेड ईपीएस। अब चाहिए डिनोमिनेटर फॉर डायलूटेड ईपीएस, कैसे, variance plus effect of potential equity share. Variance तो लोगे फर्स्ट ईयर में, जब पोटेंशियल इक्विटी शेयर लोगे तो 135 के कन्वर्जन रेशियो मिला nine by twelve, by nine by twelve, because वो उतने ही मंथ्स फर्स्ट ईयर में आउटस्टैंडिंग था, सेकंड ईयर में पूरे ट्वेल्व बाई ट्वेल्व के लिए लोगे आप। तो ये आपको ए मिला था न्यूमरेटर, बी मिलेगा denominator, A divide by B आप करोगे तो डायलूटेड ईपीएस आपको मिल जाएगा। ये फॉर्मेट से सॉल्व करना आपको एकदम आसानी से स्मूथली जाएगा। वापस से फॉर्मेट क्या था, पहले बेसिक ईपीएस लिखो, बेसिक में दो चाहिए, न्यूमरेटर डिनोमिनेटर, तो पहले निकालो न्यूमरेटर उसको बोल दो ए, फिर निकालो डिनोमिनेटर उसको बोल दो B, A divide by B basic, फिर डायलूटेड ईपीएस, न्यूमरेटर, न्यूमरेटर में जो भी इफेक्ट वगैरह ऐड करो इसको बोल दो ए, फिर डिनोमिनेटर उसमें पोटेंशियल इक्विटी ऐड करो उसको बोल दो B, A divide by B denominator. Confirm कर लेना कि ये बेसिक से कम है ना, बेसिक से कम है तो ही डायलूटेड होगा, ध्यान रखना। क्लियर है वाला पार्ट खत्म। <coughs> उसके अलावा लेट मी सी, ये था क्वेश्चन नंबर 9, शानदार क्वेश्चन। फिर question number 10, again a very good question, क्या बोलता है ध्यान से सुनना। ये अपने ऑप्शन वगैरह दिया था, याद है वारंट्स वगैरह वाला पार्ट, ये वारंट्स वाला पार्ट है। तो हमारे पास पहले 40 लाख इक्विटी शेयर्स है और हमने कितने वारंट्स दिए हैं, कितने ऑप्शन है, 6,30,000 ऑप्शन है। अब कितने में देने वाले हो ऑप्शन, फ्री में नहीं दे रहे हो आप, 70 रुपीज में देने वाले हो। अब ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्यों है, वारंट्स में हम सिर्फ फ्री कंपोनेंट कंसिडर करते हैं, तो 6,30,000 इंटू, अब फर्स्ट ईयर में आपका मार्केट में रेट था 120, तो फ्री कंपोनेंट कितना हो गया, 70 और 50 का डिफरेंस, दैट इज 70 और 120 का difference, that is 50 divide by 120, this is the free component. ये फर्स्ट ईयर में 17 में, 18 में आपका फ्री कंपोनेंट कितना रहेगा, 6,30,000 इंटू, अब नेक्स्ट ईयर ये तो सेम रहेगा लेकिन मार्केट प्राइस कैन चेंज ना, तो फ्री कंपोनेंट विल बी 90, तो 90 डिवाइड बाय 160 ऐसा, क्योंकि दोनों साल आपका फ्री कंपोनेंट अलग अलग है, तो इफ नंबर ऑफ शेयर्स का जो इंपैक्ट है वो अलग अलग होगा हर साल के अंदर, ये आपको ध्यान रखना है। तो देखो मैंने ऐसा किया हुआ है।
वारंट्स का फर्स्ट ईयर में फ्री कंपोनेंट वाज 50, सेकंड ईयर में इट वाज 90 बाय 160, ध्यान रखना। Accordingly will find the diluted EPS, simple. तो इसलिए ये एलडीआर था, मतलब यही वाले पार्ट के लिए एलडीआर है, दैट्स इट। तो मैंने वो भी डिस्कस कर लिया आपके साथ। आगे बढ़ जाए, यस। फिर आएगा अपना इलस्ट्रेशन नंबर 11, तो चिंदी है, 12 आता है, 12 ये वो वाला कंसेप्ट है जिसके ऊपर मैं डायरेक्टली क्वेश्चन में डिस्कशन करूंगा, ध्यान रखना, ठीक है। कैसे करना है सुन लेना। ये यही क्वेश्चन में आधे लोग को तो तकलीफ होती है, तो मैं तो आपको रिकमेंड करूंगा इसको राइट एंड प्रैक्टिस घर पे जरूर करना, ठीक है। लिख के करोगे तो मजा आएगा, वरना मजा नहीं आएगा इसके अंदर। तो क्या बोलता है सुन लो, वो बोलता है 10 लाख शेयर्स है, ठीक है। फिर बोलता है एक्स्ट्रा शेयर इशू करेंगे। इस एक्चुअली ये पता है कौन से कंसेप्ट पे बेस्ड है, कंटिजेंटली इशूएबल शेयर्स के ऊपर बेस्ड है, ध्यान रखना, ठीक है। किस पे बेस्ड है, कंटिजेंटली इशूएबल शेयर्स पे बेस्ड है। कंटिजेंटली इशू मतलब कि कुछ कंडीशन मीट का तो ही शेयर इशू करेंगे। तो बोलता है 5000 शेयर इशू करेंगे जब जब आप एक नया रिटेल साइट ओपन करोगे, जब जब क्या करेंगे, नया रिटेल साइट ओपन करेंगे तब तक शेयर इशू करेंगे, ठीक है। कितने इशू करेंगे, 5000। उसके अलावा जब भी आप 20 लाख के ऊपर प्रॉफिट कमाओगे तो एवरी 1000 रुपीज पे 1000 शेयर देंगे, ये बोला है, ठीक है। ये वाले शेयर्स कब देंगे, साल के एंड पे देंगे। लेकिन ये जो 5000 है, जैसे स्टोर खुला तब आपको शेयर दे देंगे, ध्यान रखना। आगे <coughs> फिर आपको प्रॉफिट का इंफॉर्मेशन दिया हुआ है। प्रॉफिट का जो इंफॉर्मेशन है वो क्यूमुलेटिव दिया हुआ है क्वार्टर वाइज। तो फर्स्ट क्वार्टर में 11 लैक्स था, सेकेंड क्वार्टर में टोटल वाज 23 लैक्स। तो ये टोटल दो क्वार्टर का है, आपको सिर्फ सेकंड क्वार्टर का चाहिए तो डिफरेंस निकालो। फर्स्ट क्वार्टर में 11 था, सेकंड क्वार्टर में 23 था, तो सेकंड क्वार्टर कितना हो गया, 12 लैक्स इंक्रीमेंटल ऐसा। तो आपको वैसे हर क्वार्टर का निकालना पड़ेगा। तो क्वार्टर थ्री में लॉस था, क्वार्टर फोर में प्रॉफिट अगेन हो गया। Calculate basic and diluted EPS. अब क्या करना है सुन लो। इन्होंने सबसे पहले स्टोर कब कब खोला है वो देखो, एक तो फर्स्ट मई को खोला है और एक फर्स्ट सितंबर को खोला है। अब एक बात ध्यान रखना, क्वेश्चन में बोला नहीं है लेकिन यहाँ डायलूटेड और बेसिक क्वार्टरली भी निकालना है और एनुअली भी निकालना है। ये जब एग्जाम आएगा तो बता के आएगा, ध्यान रखना, ठीक है। तो अब सबसे पहले क्या करेंगे अपन, सबसे पहले देखो बेसिक ईपीएस दो चीज चाहिए, एक चाहिए न्यूमरेटर, एक चाहिए डिनोमिनेटर। न्यूमरेटर तो अपन ने छाप लिया, यहां से अपने को मिल जाएगा न्यूमरेटर प्रॉफिट कितना है ईच क्वार्टर का, और एनुअल का लिख दो। फिर आएगा डिनोमिनेटर। डिनोमिनेटर में क्या लोगे, जितने भी शेयर्स पहले से थे 10 लैक्स, तो वो लिख दिया डिनोमिनेटर में। अब रिटेल साइड की वजह से, पहले बेसिक की बात करो, ठीक है, तो रिटेल साइड की वजह से बेसिक में कितना ऐड होएगा, तो पहला स्टोर आपने कब खोला है, मई में खोला है, दिसंबर ईयर एंड है, तो पहले क्वार्टर में आपने कोई भी स्टोर नहीं खोला है, जैन फेब मार्च, जैन से फेब, जैन से मार्च, सॉरी जैन से मार्च में कुछ भी नहीं खोला आपने, तो पहले क्वार्टर में इसका कुछ भी नहीं आएगा। सेकंड, फिर आएगा अप्रैल से जून, तो आपने साइट कब खोली है, फर्स्ट मई को, बराबर। तो फर्स्ट मई को आपने 5000 शेयर इशू किया ना, तो बेसिक में कितने महीने के लिए आएगा, मई और जून, दो महीने के लिए बेसिक में आएगा। तो आप बोलोगे 5000 इंटू टू बाई थ्री, निकालोगे देखो इतना ही आएगा। उसके अलावा तीसरे क्वार्टर में, अब जो आपने इस क्वार्टर में इशू किया वो तो अगले क्वार्टर में पूरे क्वार्टर आउटस्टैंडिंग होगा ना, तो 5000 इंटू थ्री बाई थ्री प्लस क्या आपने नेक्स्ट क्वार्टर में कुछ नया इशू किया क्या, सितंबर में इशू किया, तो अगला क्वार्टर कब होता है, जुलाई से सितंबर, तो फर्स्ट सितंबर को इशू किया तो five thousand into one by three भी आप करोगे तो करके देखो इतना ही आएगा। अब जो यहां इशू किया और जो यहां इशू किया वो नेक्स्ट क्वार्टर में तो पूरे तीन महीने के लिए होगा ना, तो five thousand into three by three plus five thousand three by three, ten thousand आ जाएगा, बराबर। ये आपका ईच क्वार्टर का हो गया। आई होप आपको इतना समझ जाता है। फिर आता है फुल ईयर का। फुल ईयर के लिए क्वार्टर में क्या हुआ छोड़ दो, ईयर के पॉइंट ऑफ व्यू से देखो कब कब आपने खोला था। एक तो मई में खोला था, तो मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, एट मंथ्स। तो फुल ईयर के लिए मैं बोलूंगा five thousand into eight by twelve plus एक खोला आपने सितंबर में, तो सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, फोर मंथ्स। तो मैं बोलूंगा five thousand into four by twelve, कितना हो गया फाइव थाउजेंड। करके देख लो भाई, तुम समझे क्या? तो ये आपका हो गया बेसिक का डिनोमिनेटर में रिटेल साइड की वजह से जितने भी शेयर्स देने हैं वो। उसके बाद जब आप अर्निंग्स एक्स्ट्रा कमाओगे तभी भी शेयर्स देने हैं ना, लेकिन एक्स्ट्रा अर्निंग्स पे शेयर देने ही कब है? ईयर के एंड पे देने हैं। तो अगर ईयर के एंड पे कुछ इशू भी किया तो वो बेसिक में नहीं आएगा ना, क्योंकि वो लास्ट डे पे इशू किया। जो लास्ट डे पे इशू किया तो बेसिक में आएगा ही नहीं। <coughs> तो बेसिक के शेयर्स कितने होंगे आपके, सॉरी अर्निंग्स की वजह से बेसिक में कुछ भी नहीं आएगा। Is this clear to everyone क्या? यस। पानी पी लो। क्लियर है क्या यहां तक? यस सर क्लियर है। तो बस टोटल मारो डिनोमिनेटर का, फिर numerator divide by denominator, you will get the basic EPS. Basic clear है यहां तक? अगर बेसिक आपको समझता है तो डायलूटेड तो इससे भी इजी है, डायलूटेड तो इससे भी इजी है। सुनना क्या है वो। अब डायलूटेड में फर्स्ट क्वार्टर में क्या आपने कोई भी साइट खोला? फर्स्ट क्वार्टर में क्या आपने कोई भी साइट खोला? नहीं, तो बेसिक में भी नहीं आएगा, डायलूटेड में भी नहीं आएगा, पहली चीज। सेकेंड चीज, सेकेंड क्वार्टर में आपने कब खोला था? फर्स्ट मई को, बराबर। तो आपने क्या बोला था? Five thousand into two by three, ये तो बेसिक में आ गया था। तो जितने महीने बेसिक में आया ना उसके remaining months it will come in diluted, ऐसा याद रखने का। तो टू मंथ्स के लिए बेसिक में था, तो वन मंथ के लिए it will be in diluted. तो पूरा फाइव थाउजेंड आ ही जाएगा ऑटोमेटिकली, टू मंथ्स के लिए बेसिक में, बाकी वन मंथ डायलूटेड के अंदर। अच्छा, यहां थर्ड क्वार्टर की बात करते हैं। जो यहां आपने खोल लिया था वो तो आ जाएगा थ्री बाय थ्री, मैं यहां ऊपर लिखता हूं, ठीक है। जो फाइव थाउजेंड पहले खोला उसका थ्री बाय थ्री आ जाएगा, प्लस जो आपने सितंबर में खोला वो वन बाय थ्री के लिए बेसिक में आएगा। अब जितने महीने बेसिक में आया वो ठीक, बाकी किसमें आएगा? डायलूटेड में। तो five thousand into two by diluted, मतलब अल्टीमेटली वो पूरे क्वार्टर के लिए आ ही जाएगा ना।
अल्टीमेटली जब भी, भी आपने खोला है, इन शॉर्ट पूरे क्वार्टर के लिए कंसिडर कर ही लेना। तो आपने इस क्वार्टर, इस क्वार्टर में खोला ना, तो कभी भी खोला थोड़ा महीना बेसिक बाकी डाइल्यूटेड है तो पूरा आ ही जाएगा। इस महीने खोला तो पहले तो फाइव थाउजेंड जो था वो तो आएगा, नया खोला उसका भी आ जाएगा, यहां भी पूरा आ जाएगा, सिंपल। फुल ईयर के लिए लॉजिक कैसे लगाएंगे सर? मई में खोला था ना, तो फाइव थाउजेंड इंटू मई से लेकर दिसंबर, ये बेसिक में आया था, तो जितने महीने बेसिक में आया वो ठीक, बाकी फोर बाय टू डाइल्यूटेड में आएगा। सितंबर में खोला था तो five thousand into four by twelve basic में आया, बाकी एट बाय ट्वेल्व कम डाइल्यूटेड, तो पूरा साल के लिए ले ही लेना उसको। तो उल्टा डाइल्यूटेड इजी है, ऐसा मानो जब खोला पूरा आएगा, जब खोला पूरा आएगा, देखना ही मत कब खोला, ऐसा तुम समझ रहे हो। आपको मैंने छोटा सा हिंट दे दिया भाई साहब, क्वार्टर इजी है। आगे फिर आता है अर्निंग्स कंटिजेंसी। अब अर्निंग्स कंटिजेंसी वाले में बेसिक की तरह ये मत नहीं कब शेयर इशू किया, ये देखना कंडीशन कब मीट हुआ, जिस साल कंडीशन मेट उस साल आपको कुछ ना कुछ शेयर देने पड़ेंगे। फॉर एग्जाम्पल जैसे आपने वो क्या बोला था, सेकेंड क्वार्टर तक, सेकेंड क्वार्टर तक कितने से प्रॉफिट एक्सीड हुआ है। पहले क्वार्टर में तो एक्सीड नहीं हुआ ट्वेंटी लैक्स के ऊपर, सेकेंड क्वार्टर में थ्री लैक्स से एक्सीड हो गया, हर हजार रुपए पे हजार शेयर थे, तो थ्री लैक्स से एक्सीड हुआ तो थ्री लाख शेयर देना पड़ेगा, ले लेना थ्री लाख शेयर्स। किधर गया देखो थ्री लाख शेयर्स। अच्छा, फिर थर्ड क्वार्टर में वापस से मीट नहीं हुआ तो नहीं लेंगे। फोर्थ क्वार्टर में नाइन लाख से मीट हुआ तो ले लेंगे नाइन लाख पूरा फोर्थ क्वार्टर में। और फुल ईयर वाले में देखना लास्ट साल के एंड तक मीट हो गया ना, मीट हो गया, इशू क्या नहीं किया, फर्क, इशू किया या नहीं किया फर्क नहीं पड़ता, पूरे साल के लिए कंसिडर कर लेना ऐसा। तो ये उल्टा डाइल्यूटेड में ज्यादा इजी है, उसमें मंथ्स का वर्किंग का जरूरत ही नहीं है, ऐसे होएगा एग्जाम के अंदर, बट एक बार प्रैक्टिस तो लगेगी आपको भाई साहब, ठीक है। ये था रिटेल वाला कंटिजेंसी, थोड़ा सा डिटेल में देने का कोशिश किया क्योंकि मुझे पता है आपको सबसे ज्यादा तकलीफ इधर ही होती है, ठीक है। चलो आई होप इट हेल्प्स. आगे बढ़ जाते हैं, इलस्ट्रेशन नंबर थर्टीन, ये एक नए कंसेप्ट के ऊपर बेस्ड है जो मेरे ख्याल से एक बार टेस्ट ऑलरेडी हो चुका है। सुनना क्या बोलता है वो, बड़ा सिंपल सा पार्ट है। जब आपके पास कंटिन्यूइंग और डिसकंटिन्यूइंग दोनों का प्रॉफिट लॉस होता है तो उस केस में आपको एक नहीं तीन ईपीएस प्रेजेंट करने होते हैं। जैसे आप बेसिक दिखाओगे तो बेसिक आपको कंटिन्यूइंग का भी दिखाना है, डिसकंटिन्यूइंग का भी दिखाना है और कंबाइंड का भी दिखाना है। अब जब आप बेसिक दिखाओगे तो आपको डाइल्यूटेड भी दिखाना पड़ेगा। अब डाइल्यूटेड कब दिखाओगे? सपोज बेसिक दस है और डाइल्यूटेड छह है तो इट इज डाइल्यूटिव ना, तो you will you will report this क्योंकि कम है बेसिक से। अगर आपका कंटिन्यूइंग वाला रिपोर्टेबल है, अगर आपका कंटिन्यूइंग वाला रिपोर्टेबल है तो डिसकंटिन्यूइंग और कंबाइंड का भी डाइल्यूटेड रिपोर्ट करना ही पड़ेगा। क्या बोला मैंने? अगर आपका कंटिन्यूइंग वाला रिपोर्टेबल है तो डिसकंटिन्यूइंग और कंबाइंड का भी डाइल्यूटिव आपको रिपोर्ट करना ही पड़ेगा, even if they are anti dilutive, even if they are what, even if they are anti dilutive. इतना आप ध्यान रखना। तो अगर ये एंटी भी निकल जाते हैं ना ये दोनों, तो भी आप इसको रिपोर्ट करोगे। लेकिन अगर सपोज इसका बेसिक ट्वेल्व आ जाता, सपोज सॉरी इसका बेसिक टेन आता और डाइल्यूटिव ट्वेल्व आता, तो आप इसका डाइल्यूटिव रिपोर्ट नहीं करते। अगर आपने कंटिन्यूइंग वाले का डाइल्यूटिव रिपोर्ट नहीं किया है तो इनका भी डाइल्यूटिव आप रिपोर्ट नहीं करोगे।
इन शॉर्ट अगर कंटिन्यूइंग का डायल्यूटिव रिपोर्ट हो रहा है तो डिसकंटिन्यू और कंबाइंड दोनों का डायल्यूटिव रिपोर्ट होएगा, और अगर कंटिन्यू का डायल्यूटिव रिपोर्ट नहीं हो रहा है तो इसका डायल्यूटिव रिपोर्ट नहीं होएगा। बस इसी तरीके से आपको इसको सॉल्व करना है, बस इतना ही इस क्वेश्चन के अंदर करके चले जाना, कहानी खत्म है इसकी, सिंपल है। आगे आते हैं इलस्ट्रेशन नंबर 14। 14 से बेटर आपको क्वेश्चन करवाता हूं एक, चलो 14 भी करवा देता हूं आपको। ये एक शानदार क्वेश्चन है जिधर financialinstruments भी कवर्ड है और जिधर 33 भी कवर्ड है, बराबर। एफ आई और 33 का साथ में एक तड़का लग के आता है इसके अंदर। सुन लो क्या बोलता है वो, बोलता है अपने पास 2000 कन्वर्टेबल बॉन्ड्स है, ठीक है, 3 साल का टर्म है, 1000 बॉन्ड का है, प्रोसीड्स 2 लाख रुपए, ठीक है, इंटरेस्ट है 6%। अब मैंने क्या बताया था आपको, नॉर्मली जितने भी अपन ने क्वेश्चन किए वहां कूपन और ईआईआर अपन सेम मानते थे, लेकिन अगर आपको ईआईआर कंसिडर करना, सॉरी इंटरेस्ट कंसिडर करना होता है तो ईआईआर वाला कंसिडर करना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल अगर डायल्यूटिव ईपीएस में कुछ सेविंग्स इन इंटरेस्ट भी होगा तो भी ईआईआर वाला इंटरेस्ट सेव होगा, बराबर। तो यहां इंटरेस्ट आप directly face value into coupon नहीं कर सकते, आपको फेयर वैल्यू इंटू ईआईआर करना पड़ेगा। बेसिकली आपको financialinstruments के स्टेप कंसिडर करने पड़ेंगे। देखो क्या बोलता है, entity has given an option, मतलब ऑप्शन होल्डर के पास है। जब ऑप्शन होल्डर के पास होता है तो उस केस में आपके लिए principal is a financial liability, ध्यान रखना। सर ये सब कहाँ बताओगे आप? अरे अपन कल करेंगे ना financialinstruments, जिसको नहीं आता वहां क्लियर हो जाएगा, चिंता मत करो, बट सुनते हुए चलो। फिर बोलता है मार्केट प्राइस वगैरह दिया हुआ है, calculate basic diluted EPS. Basic तो सिंपल है, प्रॉफिट डिवाइड बाय शेयर्स, तो कितना आएगा, जो भी आता है आपको अमाउंट आ जाएगा। फिर कन्वर्टेबल बॉन्ड्स आउटस्टैंडिंग, वो बोलता है each bond will be converted into 250 shares, तो इंटू 250 करोगे तो आपको मिलेगा डिनोमिनेटर पे impact which is equal to 5 lakhs if I am not wrong, बराबर। अब ये तो डिनोमिनेटर पे इंपैक्ट है, न्यूमरेटर पे इंटरेस्ट का सेविंग कितना आएगा वो भी तो निकालना होता है अपने को। तो न्यूमरेटर में इंटरेस्ट का सेविंग का देखो कहां बात किया हुआ है, आज अपन करते हैं ये वाला पार्ट। ये देखो इधर 14 है ना इलस्ट्रेशन, यस। कैसे करना पड़ेगा, सबसे पहले आपको <coughs> स्टेप्स फॉलो करने पड़ेंगे। This is a compound financial instrument, ठीक है। तो आप कैश फ्लोज निकालोगे, कैश फ्लोज में इंटरेस्ट और प्रिंसिपल दोनों आप कंसिडर करोगे। उसके बाद क्योंकि कंपाउंड फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट है तो आपका फेयर वैल्यू क्या रहेगा, fair value will be equal to present value of future cash flows, बराबर। It will be equal to present value of future cash flows. तो निकालोगे आप जितने भी कैश फ्लोज है उसको ईआर पे डिस्काउंट करोगे, आपको मिलेगा फेयर वैल्यू, ठीक है। बैलेंस बचेगा आपका इक्विटी कंपोनेंट। अब आपको क्या करना है, ईआर अपने को 9% दिया हुआ है, आप बनाओगे एलएटी। एलएटी में ओपनिंग में अपन लिखते हैं फेयर वैल्यू, इंटरेस्ट लेते हैं ईआर वाला, बराबर। ये जो फर्स्ट का इंटरेस्ट है यही आपका है सेविंग्स इन इंटरेस्ट। अगर ये बॉन्ड्स अगर ये बॉन्ड्स इक्विटी शेयर होता तो आपका इतना इंटरेस्ट का सेविंग होता। और मैंने ईयर वन का ही क्यों लिया है, बिकॉज ये बॉन्ड्स करंट ईयर में इश्यू हुआ था, इसलिए मैंने ईयर वन का लिया हुआ है, ध्यान रखना। तो आइडियली ये क्वेश्चन financialinstruments का भी है, तो अगर आपको एफआई आता है तो ये समझा होगा मैंने क्या बताया आपको अभी, ठीक है, ध्यान रखना। तो ये आपका हो गया इंटरेस्ट का सेविंग। तो आप जब न्यूमरेटर में एड बैक करोगे तो you will add back how much, this much only, ठीक है। बाकी डिनोमिनेटर में आप लोगे और आपको मेरा डायलूटेड ईपीएस आपको मिल जाएगा। Is this clear to everyone? Yes, कहानी हो गई खत्म। चलो आगे बात करते हैं।
इलस्ट्रेशन नंबर 14 था, फिर आता है इलस्ट्रेशन नंबर 15। ये एक और शानदार क्वेश्चन है भाई साहब। क्या बोलता है सुनना, बोलता है अपने पास दो क्लास ऑफ शेयर्स है, है ना, एक नॉन कन्वर्टेबल प्रेफरेंस शेयर्स है और एक ऑर्डिनरी शेयर्स है, ठीक है। अब आइडियली बोलने को प्रेफरेंस शेयर्स है, लेकिन इसको प्यार से पार्टिसिपेटिंग शेयर्स भी बोलते हैं, participating equity shares. Sir participating कहां से हो गया? क्योंकि एक बार इसको डिविडेंड मिल गया ना 5 रुपए का, फिर भी ये खुश नहीं है। वो बोलता है कि एक बार मुझे डिविडेंड चाहिए, फिर तुम ऑर्डिनरी वाले को दे दो, फिर जो बचा हुआ पैसा है उसमें मुझे वापस से थोड़ा और पैसा चाहिए। तो ये एक बार डिविडेंड लेने के बाद फिर से कटोरा लेकर आ जाते हैं, उनको बोलते हैं पार्टिसिपेटिंग इक्विटी शेयर्स, बराबर। तो अब इस क्वेश्चन में करना कैसा, सुन लो क्या बोलता है। बोलता है पहले 5 रुपए इनको दो, फिर 2 रुपए इनको दो, फिर जो प्रॉफिट बचता है उसमें 50% of any additional dividend payable on an ordinary shares, 50% of any additional dividend payable on an ordinary share. What is the meaning of this? इसका मतलब ये नहीं कि बचाव प्रॉफिट का 50-50 करोगे, ये मतलब नहीं होता है। वो बोलता है जितना भी ऑर्डिनरी को दोगे उसका 50% देना पड़ेगा प्रेफरेंस वालों को। सपोज ऑर्डिनरी को आपने 1 रुपया दिया तो प्रेफरेंस वाले को वापस से 0.5 दोगे। ये इसका मतलब नहीं है कि 50-50 दोगे। 1 रुपया ऑर्डिनरी को गया तो 0.5 प्रेफरेंस को जाना चाहिए, उसका ये मतलब होता है। तो सॉल्व कैसे करेंगे, आज मैंने करा रखा है, आपको दिखाता हूँ मस्त वाला। आ, मामा मामा किधर गया, सबसे लास्ट क्वेश्चन आता है मेरे हिसाब से मेरे इसमें, तो ये ये रहा, ये रहा, ये रहा। देखो सपोज आपका टोटल प्रॉफिट आपने इतना कमाया था 1 लाख रुपीस, ठीक है। अब उसमें प्रेफरेंस वालों को आपने दे दिया 5 रुपया 5000 शेयर्स के लिए, ऑर्डिनरी वालों को दिया 2 रुपया 10,000 शेयर के लिए, तो 25 और 20 आपने दे दिया, बचा कितना 55। 55 का आधा आधा मत करना बेवकूफों की तरह, ये की तरह कर मत देना। वो बोलता है ऑर्डिनरी को 1 रुपया गया तो मुझे 0.5 चाहिए। उसके अलावा दोनों के नंबर ऑफ शेयर्स भी अलग अलग है। ऑर्डिनरी के शेयर्स 10,000 है, प्रेफरेंस वाले के शेयर्स 5,000 है, बराबर। तो आप क्या करोगे, आप एक रेशियो बनाओगे, इसके 0.5 इंटू 5,000 शेयर्स, इसका 1 इंटू 10,000 शेयर्स, रेशियो बनेगा 2500 इज टू 10,000 का। आप जो बचा हुआ पैसा है वो इस रेशियो में बांटोगे। सर ये रेशियो ऐसा अजीब सा क्यों आया? क्योंकि दोनों के नंबर ऑफ शेयर्स भी अलग अलग है ना, इसलिए। तो इसको मिलेगा 11,000, इसको मिलेगा 44,000, बराबर, सिंपल। तो दोनों को टोटल का पैसा कितना मिला, प्रेफरेंस को पहले 25 मिला था, अब 11 मिला, 36 टोटल मिल गया। तो प्रेफरेंस का ईपीएस कितना हो गया, 36 डिवाइड बाय 5,000, 7.2। और ऑर्डिनरी वाले को पहले 20 मिला, अब इनको 44 मिला, तो 64, 64 डिवाइड बाय 10, इट इज 6.4। ये आपको निकाल के देना होता है। तो ये वाला क्वेश्चन भी करके जाना भाई, ठीक है, ध्यान रखना। खत्म हो गया, इसको बोलते हैं पार्टिसिपेटिंग इक्विटी इंस्ट्रूमेंट्स, ठीक है, खत्म। फिर अपना आता है अगला question, that is illustration number 19। दिखने में ये पिद्दी सा क्वेश्चन है लेकिन शानदार क्वेश्चन है। क्यों ऐसा क्या बोलता है देख लो फटाफट से। जैन फर्स्ट शेयर्स इन इशू 10 लाख है, 5000 कन्वर्टेबल बॉन्ड्स है 1 लाख के, टर्म्स ऑफ कन्वर्जन क्या है 120 ordinary shares of rupees 100 each, ठीक है। अब वो बोलता है 31 मार्च को 25,000 बॉन्ड्स ने कन्वर्ट कर लिया इक्विटी शेयर्स के अंदर, प्रॉफिट आपको दिया हुआ है 2 लाख रुपीस, टैक्स है 30%। अब आपको बोलता है बेसिक निकालो। देखो बेसिक तो सिंपल है, बेसिक में तो अपन क्या करेंगे, 2 लाख डिवाइड बाय मेरे ख्याल से वो 10 लाख जो भी है वो कर देंगे, if I am not wrong, बराबर।
<coughs> अच्छा नहीं नहीं, बेसिक में टू डिवाइड बाय टेन नहीं करेंगे, नहीं, वो बोलता है ये ट्वेंटी फाइव थाउजेंड शेयर्स कब कन्वर्ट हो गए, थर्टी फर्स्ट मार्च को, तो मैं बोलूं नाइन मंथ्स के लिए this would have been under basic, तो twenty five thousand into one twenty by hundred into nine by twelve, इसका जो भी आंसर आएगा इतने समय के लिए ये बेसिक में आएंगे। देखो यहाँ किया हुआ भी है, तो ये बेसिक में आ जाएगा। तो आपका बेसिक में नंबर ऑफ शेयर्स इतना हो गया, प्रॉफिट इतना हो गया, अब आपका निकलेगा बेसिक ईपीएस। तुम समझे क्या? तो ये बेसिक वाला पार्ट हो गया। तो मैंने यहाँ कर रखा है, आपको दिखाता हूँ चाहिए तो। अम, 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 किधर गया ये, दिखे तो मजा आए, मिल तो नहीं रहा है मेरे को। मैं ऐसे ही बता दूं क्या आपको, वो ढूंढने में समय लग जाएगा। डायरेक्टली बता दूं क्या आपको, समझ रहा है ना मैं जैसे बता रहा हूं ये वाला? हाँ ऐसे ही करो ना फिर। अच्छा उसके बाद अब बोल डायलूटेड निकालो। अब डायलूटेड में क्या होएगा सुनना, जो सेवेंटी फाइव थाउजेंड बॉन्ड्स है ये तो one twenty five by hundred into, ये तो पूरे बारह महीने के लिए डायलूटेड में होंगे। ये जो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड है ये twenty five thousand into one twenty five by hundred into ये पहले तीन महीने के डायलूटेड के अंदर होंगे। डायलूटेड में ये आ जाएगा आपका, बराबर, ये डिनोमिनेटर पे इंपैक्ट आ जाएगा। उसके अलावा जब आप इंटरेस्ट का सेविंग्स निकालोगे, इंटरेस्ट का सेविंग्स, तो ये सेवेंटी फाइव थाउजेंड बॉन्ड्स पे पूरे बारह महीने का इंटरेस्ट बचेगा और ट्वेंटी फाइव थाउजेंड पे तीन महीने का इंटरेस्ट बचेगा। बस इतना आप ध्यान रखना, सिर्फ ऐसे ही निकाला हुआ है। देखो ट्वेंटी फाइव पे तीन महीने का बचेगा और वो सेवेंटी फाइव पे पूरे बारह महीने का बचेगा इंटरेस्ट, और डिनोमिनेटर पे इंपैक्ट आपको जैसा मैंने बताया वैसा हो जाएगा। Is this clear to everyone? Yes, clear है क्या ये वाला पार्ट? ये क्वेश्चन नंबर नाइनटीन पिद्दी सा क्वेश्चन है लेकिन शानदार क्वेश्चन है, ध्यान रखना, ठीक है। आगे बढ़ जाते हैं। अरे क्लियर है कि नहीं, फटाफट से बताओ ना ये वाला पार्ट। यस, चैट बॉक्स में टाइप करो यस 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 करके, यस। चलो शानदार यार, दो हज़ार तीन सौ लाइक कर दिया तुमने, मजा आ गया एकदम ही, फील आ गई भाई साहब। चलो ठीक है, आगे बढ़े, यस, चलो आगे बढ़ते हैं। इलस्ट्रेशन नंबर, अभी अगला क्वेश्चन है twenty, sorry twenty one, twenty one. ओहो शानदार क्वेश्चन ट्वेंटी वन भी। Twenty one is related to right shares, ठीक है, राइट शेयर्स का क्वेश्चन है ये। तो इसमें अपना राइट का भी वो हो जाएगा। राइट में पता है तीन स्टेप थे, पहले फटाफट से मेरे को स्टेप बता दो। स्टेप नंबर वन क्या था सर? याद करो याद करो याद करो सर, वो था एक्स राइट प्राइस। हाँ याद आ गया सर। तो हम निकालते थे ex right price, step number one. अच्छा स्टेप नंबर टू क्या था सर हमारा? टू सर हम निकाल, हम निकालते थे बोनस फैक्टर। हाँ sir bonus factor, very good. और स्टेप नंबर थ्री क्या था? फिर हम बाइफिकेट करते थे between bonus element and between cash element, ऐसे ही करते थे। अरे शानदार आंसर, मजा आ गया। अब पहले क्या हुआ है सुनना, यहां दो नहीं तीन साल है, ठीक है। बोलता है ये वाले साल में राइट इशू हुआ है, ठीक है, तो जिस तरह राइट इशू है, कब हुआ राइट इशू, तो बोलता है राइट इशू हुआ है फर्स्ट मार्च को, तो वेट्स आएगा दस महीने का मेरे हिसाब से, दिसंबर ईयर एंड है। अब कैसे निकालेंगे सुनना, बोलता है एक्सरसाइज प्राइस पांच रुपया है, right shares one is to five के रेशियो में, मतलब टोटल पांच सौ शेयर्स थे तो राइट से आप सौ, सौ शेयर देने वाले हो। तो कैसे करेंगे सुन लो। सबसे पहले फाइव हंड्रेड इंटू कम right price plus hundred into right price divide by total number of share six hundred, कितना आता है बता फटाफट से। तो मैं बोलूंगा five hundred into eleven, five hundred into eleven M plus और hundred into five M plus M R C divide by six hundred, मेरे ख्याल से कितना आता है, it is coming to ten. ये एक्स्ट्रा प्राइस हो गया आपका। फिर बोनस फैक्टर चाहिए इलेवन डिवाइड बाय टेन, ऐसे ही रखो। अब आपको चाहिए बाइफर्केशन, तो ओपनिंग शेयर्स कितने थे, ओपनिंग शेयर्स थे फाइव हंड्रेड, इस पे लगाओ इलेवन बाय टेन, तो माइनस फाइव हंड्रेड, ओपनिंग वापस माइनस करो तो कितना आएगा पचास। तो टोटल सौ शेयर में से फिफ्टी इज बोनस और बाकी पचास है कैश। ये कैश वाले पे आप लगाओगे टेन बाई ट्वेल्व का वेट्स, इस पे आप लगाओगे बारह बाय बारह का वेट, सिंपल। ये कब करोगे आप, ये करोगे इस वाले साल में दो हज़ार ग्यारह में। तो अब कैसे करना देख लो, फटाफट से सिखाता हूं आपको, सुन लो। मेरे ख्याल से मुझे मिल जाएगा इधर किधर ये वाला पार्ट अपना आ गया बोनस वाला, ये रहा। देखो अपन ने निकाला एक्स राइट बराबर बोनस फैक्टर निकाला और स्प्लिट मार दिया फिफ्टी फिफ्टी का, यहां तक अपन ने किया था। उसके बाद अब आपको टोटल कितने ईपीएस निकालने हैं, प्रीवियस का दो ईपीएस निकलेगा, प्रीवियस है तो दो हज़ार दस का। पहले आप निकालोगे नॉर्मल बेसिक ईपीएस बराबर, फिर आप निकालोगे प्रीवियस ईयर का रजिस्टर्ड ईपीएस। प्रीवियस ईयर के रजिस्टर्ड में सिर्फ बोनस का इंपैक्ट आएगा five hundred into eleven by ten बराबर। फिर निकालोगे करंट ईयर का ओरिजिनल ईपीएस, करंट ईयर में एक ही ईपीएस आएगा ओरिजिनल वाला। देखो इसमें आप राइट का जो बोनस है वो भी लोगे और जो कंसिडरेशन में इशू किया वो भी कंसिडर करोगे। फिर अगले साल का भी पूछा है, नेक्स्ट ईयर में जो आपका प्रॉफिट होगा इसमें आपका जो बोनस है वो ट्वेल्व बाई ट्वेल्व के लिए आएगा और जो आपने कैश के लिए इशू किया तो वो करंट ईयर में it would have been for ten ten months, but next year तो ये पूरे बारह महीने के लिए हो जाएगा ना यार। तो नेक्स्ट ईयर वगैरह बहुत सिंपल है। तो इसमें इंपॉर्टेंट सिर्फ ये बीच वाला साल है दो हज़ार ग्यारह का, बाकी सिंपल है, ध्यान रखना। क्लियर? तो ये आपका था इलस्ट्रेशन नंबर ट्वेंटी वन जो अपन ने सरका दिया इसको शानदार तरीके से। फिर आता है एक और बढ़िया क्वेश्चन। देखो मैं आपको ऑनेस्टली बोलता हूं, ईपीएस एक ऐसा इंडेक्स है जिसका क्वेश्चन एकदम शानदार है। मतलब आप बोलोगे ना कि सर क्या क्वेश्चन है, मतलब आप ऐसा अप्रिशिएट कर सकते हो इस क्वेश्चन को। तो इसलिए ये शानदार क्वेश्चन है और इसलिए अपने को समय देने में कतराना नहीं चाहिए इसको, ठीक है, ध्यान रखना। चलो आ जाओ इलस्ट्रेशन नंबर ट्वेंटी टू क्या बोलता है सुन लेना। बोलता है ग्रुप का बेसिक ईपीएस निकालो, सब्सिडरी का बेसिक निकालो और दोनों का डायलूटेड भी निकाल के बताओ, ठीक है। अब कैसे करना ध्यान से सुनना। वो बोलता है <coughs> पेरेंट का प्रॉफिट दिया हुआ है, सब्सिडरी का प्रॉफिट वगैरह दिया हुआ है, सब्सिडरी के शेयर्स भी दिए हुए, तो पहले सब्सिडरी का कर लेते हैं। सब्सिडरी का बेसिक भी चाहिए और डाइल्यूटेड भी चाहिए। कैसे करोगे सब्सिडरी का? सब्सिडरी का प्रॉफिट था 5400 पैट है, इसमें से प्रेफरेंस डिविडेंड पहले माइनस करना, 400 है प्रेफरेंस शेयर, 1 रुपी डिविडेंड, तो आप बोलोगे माइनस फोर हंड्रेड, कितना बचा 5000 divide by number of shares that is 1000, तो कितना आ गया आपका बेसिक 5। सब्सिडरी का बेसिक ईपीएस ऐसे हो गया। फिर आएगा सब्सिडरी का डाइल्यूटेड ईपीएस, कैसे निकालोगे? वारंट्स है 150 के, एक्साइज प्राइस 10 रुपया, मार्केट प्राइस 20 रुपया, तो इसका फ्री कंपोनेंट लोगे तो वो 75 वारंट्स आएंगे, बराबर। उसके अलावा प्रेफरेंस शेयर 400 है, कन्वर्टेबल इनटू 1 शेयर, तो 400 इक्विटी शेयर में कन्वर्ट हो जाएंगे, यही है, ठीक है। तो जब आप सब्सिडरी का डाइल्यूटेड निकालोगे तो कैसे निकालोगे? आपका ये सेविंग्स हो जाता तो आपका प्रॉफिट होता 5400 ही, डिवाइड बाय, डिवाइड बाय आप बोलते हैं 1000 थे पहले से, 75 because of warrants and 400 because of preference, तो करके देख लो, तो मेरे ख्याल से one thousand one four seven five आएगा, तो 5400 डिवाइड बाय 1475, तो 5400 divide by 1475 will be equal to 3.66। ये आपका डाइल्यूटेड ईपीएस हो गया। बेसिक से कम है तो कोई दिक्कत ही नहीं है, यहां तक I hope सबको क्लियर है, ठीक है। ये आपका बेसिक वाला काम हो गया, मिटा रहा हूं मैं ये सब, ठीक है, ताकि आपको मैं जगह बना सकूं वापस से। ये मैंने कर दिया सब्सिडरी का बेसिक और डाइल्यूटेड। अब मुझे ग्रुप का पूछा है, मजा ग्रुप वाले में ही है। पहले ग्रुप का बेसिक निकाल लेते हैं। ग्रुप का बेसिक मतलब पेरेंट का प्रॉफिट। अब जब ग्रुप का निकालोगे ना तो नंबर ऑफ शेयर सिर्फ और सिर्फ पेरेंट के लेना, ठीक है। तो ग्रुप का जब बेसिक निकालोगे तो ग्रुप के बेसिक में क्या आएगा देख लो, 12,000 था excluding any earnings paid by the subsidiary, है ना, डिवाइड बाय 10,000 शेयर्स। लेकिन अब और भी कुछ ऐड करोगे, सब्सिडरी के सॉरी पेरेंट के पास 400 में से 300 प्रेफरेंस शेयर्स है, तो आउट ऑफ 400 रुपीज का डिविडेंड जो सब्सिडरी ने पे किया रहेगा 300 तो पेरेंट के पास गया रहेगा। उसके अलावा देखो सब्सिडरी का प्रॉफिट वाज 5400, प्रेफरेंस को 400 रुपया दिया, 300 आ गया पेरेंट के पास, बचा हुआ 5000, इसमें से 80% स्टेक पेरेंट के पास है, out of 1800 shares are with parent, तो इसका भी 80% पेरेंट को बिलोंग करता है, तो कितना 4000 पेरेंट को बिलोंग करता है, प्लस 4000। तुम समझा मैंने क्या बोला? तो कितना आएगा 12,000 प्लस 300 प्लस 4000 डिवाइड बाय सिर्फ और सिर्फ किसका लोगे, सिर्फ और सिर्फ पेरेंट के शेयर, तो कितना आएगा मेरे ख्याल से 1.63 आ जाता है। सबको ये वाला पार्ट समझता है, पहला चीज तो ये भी क्लियर हो गया ग्रुप का बेसिक। अब आता है सबसे इंपॉर्टेंट ग्रुप का डाइल्यूटेड ईपीएस, ठीक है। देखो पेरेंट के द्वारा इशू किया गया कोई भी पोटेंशियल इक्विटी शेयर नहीं है, सिर्फ फर्क यह है कि सब्सिडरी के पोटेंशियल अगर रियल में इक्विटी होते तो पेरेंट के पास 800 नहीं थोड़े ज्यादा ऑर्डिनरी शेयर्स होते। सर ऐसा कैसे, बताता हूं मैं आपको। डाइल्यूटेड की जब बात करेंगे ना तो हम मानते हैं ग्रुप के सारे डाइल्यूटेड सारे पोटेंशियल इक्विटी शेयर ईपी, अ, सारे potential equity share equity share ही होते। हाँ भाई मैं भूल गया क्या बोल रहा था मैं। हाँ अगर अपन ग्रुप का डायलूटेड निकालते तो हम मानते इस ग्रुप के सारे पोटेंशियल इक्विटी शेयर होते इक्विटी शेयर। इसका मतलब ये भी होता 400 इक्विटी शेयर, ये भी होता 75 इक्विटी शेयर, बराबर। उसके अलावा मेरे पास सब्सिडरी के 800 नहीं, 30 वारंट्स के 15 इक्विटी शेयर और आते हैं और 300 प्रेफरेंस शेयर के 300 इक्विटी शेयर और आते हैं। इसका मतलब मेरे पास 800 प्लस 15 प्लस 300 इतने शेयर्स होते हैं सब्सिडरी के, out of how many? Out of 1000 plus 75 plus 400। पहले मैं बोला था ना 80% स्टेक है, मेरा सब्सिडरी का स्टेक रिवाइज हो जाता, क्योंकि अब मेरे पास 1000 में से 800 नहीं है, अब मेरे पास इतने में से इतने हैं। तो आइडियली वो ऐसा आता कुछ triple one five divide by one four seven five, है ना। तो आपका स्टेक चेंज हो जाता, triple one five divide by one four seven five, तो it would have been 75.59% stake. ये आपका पहले जो 80% स्टेक था ना, अभी वो इतना हो जाता 75.59% स्टेक। पहले आप रिवाइज स्टेक निकालोगे, अब डायलूटेड ईपीएस कैसे निकालोगे? आपके पास सबसे पहले 12,000 की अर्निंग्स थी, शेयर्स चेंज नहीं होने वाले, आप सिर्फ और सिर्फ पेरेंट के आउटस्टैंडिंग शेयर लेते हो इसके अंदर, पहला चीज। सेकंड चीज, आपके पास अगर डायलूटेड होता तो सब्सिडी का टोटल प्रॉफिट में आपके पास 75.59% हिस्सा होता, तो आप वो रिकॉर्ड करोगे। 5400 into 75.59% that is equal to 4082 ले लो बस, तो plus 12,000 divide by 10,000 which is equal to 1.61। ये एक शानदार क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन इंसान तभी कर सकता है जब घर पे प्रैक्टिस करके गया हो। और अगर आपको लगता है ना कि ये क्वेश्चन अभी भी डिफिकल्ट लगता है, एक आइडिया दूं क्या आपको, स्टार मारो, ये वीडियो यूट्यूब पे रहने वाला है, जब भी वापस सेल्फ स्टडी करोगे ना, मेरा ये पार्ट वापस से सुन लेना, आपको जो मजा आ जाएगा ना, आपको अंदाजा भी नहीं है। ठीक है, चलो शानदार तरीके से हो गया, शानदार है करण, आशीष, प्रियांशी, सुमित, अ, संकेत, आशीष, क्या बात है, क्या बात है, ऋतिक, अरे ऋतिक भी इधर आला जादू आ गया वहां, चलो ठीक है, आओ, आओ इधर आओ, आगे बढ़ते हैं। <coughs> ठीक है, इलस्ट्रेशन नंबर 23, अगेन अ वेरी शानदार क्वेश्चन, सुन लो क्या बोलता है। एक हिंट देता हूं आपको, आपको यहाँ बहुत सारे प्रॉफिट दिया हुआ है, पेरेंट का प्रॉफिट दिया हुआ है, एनसीआई का हिस्सा दिया हुआ है, टोटल दिया हुआ है, ओसीआई का प्रॉफिट दिया हुआ है, सब दिया हुआ है। ये सारे में से एक ही प्रॉफिट रेलिवेंट है, खुद का प्रॉफिट। ओसीआई वाला कंसिडर नहीं करते हैं, एनसीआई का भी कंसिडर नहीं करते हैं, तो ओसीआई एनसीआई दोनों को इग्नोर करने का, सिर्फ खुद का देखने का, 39,000। आगे फिर आपके पास बोला हुआ है कि पहले इतने शेयर्स थे, फिर ड्यूरिंग द आपने इतने इशू किए, ठीक है, तो इस पे आप वेट्स लगा देना। कब इशू किया, जुलाई में, तो इस पे नौ बाय बारह का वेट्स आ जाएगा मेरे हिसाब से, if, if the year ending is March, perfect. आगे फिर बोलता है 8 लैक्स इररिडीमेबल प्रेफरेंस शेयर्स थे, है ना, ये इररिडीमेबल प्रेफरेंस शेयर्स है, ये कोई पोटेंशियल इक्विटी शेयर नहीं है, ये normal equity, normal preference shares है। तो इसका क्या करना है सर? इसका सिर्फ डिविडेंड अगर कुछ पे करेगा तो माइनस करना, वरना कुछ करने का जरूरत नहीं है, है ना। आगे फिर आपको इंफॉर्मेशन दिया हुआ है, ये इंपॉर्टेंट वाला इंफॉर्मेशन है। क्या बोलता है सुनो, 18 करोड़ कन्वर्टेबल डिबेंचर्स थे, है ना, 6% के, रीपेबल ऑन 31 मार्च 15, मतलब 4 साल का टेन्योर था, क्योंकि अब चल रहा है 31, सॉरी इशू कब किया था अपन ने, फर्स्ट अप्रैल 11 को इशू किया, 31 मार्च 15 पे रिडीम होएगा, 4 साल का टेन्योर है। Interest payable annually, the holder can elect to exchange the convertible debentures. वापस से होल्डर के पास ऑप्शन है, सीएफआई का इंस्ट्रूमेंट है ये, तो इसमें भी क्या करना पड़ेगा, इसमें भी आपको financialinstruments की तरह एलएटी करके इंटरेस्ट निकालना पड़ेगा। लेकिन खास बात यह है, आपने इशू किया था 11 में, अब चल रहा है 13, तो एलएटी का कौन सा ईयर का इंटरेस्ट मैं कंसिडर करूंगा, ईयर 1 का कंसिडर करूंगा क्या? नहीं, ईयर 2 का जो भी इंटरेस्ट आएगा ना वो आपको कंसिडर करना है। ईयर 2 का जो भी इंटरेस्ट आएगा वो आपका होगा savings in interest for diluted EPS, ध्यान रखना। तो ये एक शानदार क्वेश्चन है, आपको ध्यान रखना है। क्लियर है वाला पार्ट क्या? यस। उसके बाद हाँ डिविडेंड बताया हुआ है, देखो ऑर्डिनरी पे डिविडेंड इतना दिया, एनीवेज चलो, और कुछ बोला हुआ है नहीं, ठीक है। अच्छा ऑर्डिनरी पे डिविडेंड इतना दिया, ऑर्डिनरी का मुझे करना ही नहीं है कुछ भी, है ना, आपको सिर्फ प्रेफरेंस शेयर का डिविडेंड कंसिडर करना है। प्रेफरेंस शेयर का जो डिविडेंड है अपन माइनस करते हैं, अपने को चाहिए होता है profit available for equity holder, उसमें से प्रेफरेंस डिविडेंड माइनस करते हैं, इक्विटी डिविडेंड माइनस अपन नहीं करते उसके अंदर, ठीक है, ध्यान रखना। तो ये वाला पार्ट अपना हो जाता है। तो इसका सोल्यूशन अगर आपको देखना है मैं दिखाता हूँ। क्वेश्चन नंबर क्या है ये, 23 है ना, चलो दिखाता हूँ आपको क्वेश्चन नंबर 23 का सोल्यूशन। क्वेश्चन 23, 23, 23, ये रहा 23, देख लो। मैंने क्या बोला, इग्नोर ओसीआई एंड एनसीआई, सिर्फ पेरेंट का लोगे, प्रेफरेंस डिविडेंड माइनस करोगे, earnings available for equity holders मिलेगा। इस न्यूमरेटर निकालोगे, सॉरी डिनोमिनेटर निकालोगे तो बेसिक ईपीएस मिल जाएगा। उसके बाद diluted EPS, numerator earnings available for equity holders plus effect of potential equity share, वो कंसिडर करोगे। इसमें आप जब सेविंग्स इन इंटरेस्ट लोगे तो सेकेंड ईयर का जो एलएटी है, एलएटी के सेकेंड ईयर का जो इंटरेस्ट है वो आपका सेविंग्स होगा, वो भी नेट ऑफ टैक्स लेना, नेट ऑफ टैक्स, बराबर। बस फिर डिनोमिनेटर आपको मिल जाएगा, निकाल लेना डायलूटेड ईपीएस, ठीक है, ध्यान रखना। चलो क्लियर है वाला पार्ट। ये था इलस्ट्रेशन नंबर 23, शानदार क्वेश्चन करके जाना। उसके अलावा लेट मी सी और कौन सा क्वेश्चन जो आप कर सकते हो। एक क्वेश्चन नंबर 3 है, ये क्वेश्चन ऑलरेडी मैंने एग्जाम्पल के फॉर्म में करवा दिया। पता है कौन सा एग्जाम्पल? मैंने आपके लिए डायलूटेड, डायलूटेड ईपीएस का एग्जाम्पल लिया था, जहां there were multiple potential equity share. पता है 3 स्टेप थे, पहले इंक्रीमेंटल ईपीएस निकालो, फिर रैंकिंग दो, फिर आप एक एक करके चेक करोगे, ये वो वाला इससे कवर हो जाता है, बराबर। एग्जैक्टली सेम से नंबर अलग है, करके चले जाना वो वाला पार्ट। उसके बाद मेरे ख्याल से और कुछ भी नया नहीं है। अच्छा ये क्वेश्चन नंबर 5 भी है, इसको मैं सिंगल स्टार दूंगा। पता है कौन सा क्वेश्चन है?
मैंने अभी आपको कराया ना, ग्रुप का भी बेसिक निकालो, सब्सिडरी का भी बेसिक निकालो, ग्रुप का डायलूटेड निकालो, सब्सिडरी का डायलूटेड निकालो, तो उसका एक थोड़ा सा ईजियर पार्ट है ये, ईजियर वे आउट, ठीक है। तो आरटीपी नवंबर 22 में था, क्योंकि मैंने वो क्वेश्चन करवा दिया आपको, कौन सा करवाया, 22 था कि 23 था वो बता दो, रुको, 22 वाला, इस, इसका ऐसा क्वेश्चन है ये वाला जो आप सिंगल स्टार बताया ना, क्वेश्चन नंबर 5 आरटीपी नवंबर 22 का, तो प्रैक्टिस के लिए वो करके चले जाना, क्योंकि सिमिलर है, मैं वापस सॉल्व नहीं करवा रहा, लेकिन करके चले जाना ये वाला पार्ट, ठीक है, ध्यान रखना। परफेक्ट। तो उसके अलावा मेरे ख्याल से और कुछ नहीं है। हाँ, फाइनली क्या खत्म होता है इतना मेहनत मुशक्कत के बाद, क्या खत्म करते हैं अपन ind as 33 का सुपर क्विक रिवीजन, बराबर, जहां मैंने ज्यादा फोकस बोला भी आपको किस पे करना है, आपको क्वेश्चंस पे जितना ज्यादा फोकस हो सके वो आपको करने की जरूरत है, बराबर।